नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
ये दर्शाइए कि एक वर्ग के विकर्ण बराबर तथा एक दूसरे को लंब समद्विभाजित करते हैं। तो इस प्रश्न में हमको दिया गया है कि हम एक जो आकृति मान रहे हैं वो वर्ग मान सकते हैं, क्योंकि हमें वर्ग को ही दर्शाना है। और हमें क्या यहाँ पे सिद्ध करना है कि इसके विकर्ण जो है वो बराबर है, यानी कि ये भुजा और ये भुजा आपस में बराबर है तथा एक दूसरे को लंब समद्विभाजित करती हैं। मतलब ये कोण ये कोण 90 डिग्री है, ये कोण भी 90 डिग्री है, साथ में ये और ये बराबर है और ये भाग और ये भाग बराबर है। तो बहुत कुछ हमें यहाँ पे सिद्ध करना है और अगर मैं इसको गणित के रूप में आकृति देखते हुए लिखूं तो क्या-क्या बातें हमें सिद्ध करनी है, आइए बात देख लें। तो सिद्ध क्या-क्या करना है पहले ये लिख लेते हैं। सिद्ध करना है, जिसको हम अंग्रेजी में टू प्रूव भी कहते हैं, सिद्ध करना है सबसे पहला ये भाग कि ए सी जो है वो बी डी के बराबर है। दूसरी बात हमें ये सिद्ध करनी है कि ओ ए जो है वो ओ सी के बराबर है और ओ बी जो है वो ओ डी के बराबर है। इसके बाद हमें ये भी सिद्ध करना है कि कोण ओ ए, कोण ए ओ बी, क्योंकि हमें ओ वाला कोण 90 डिग्री सिद्ध करना है और साथ ही कोण बी ओ सी भी 90 डिग्री सिद्ध करना है। तो देखिए अगर हमने एक कोण 90 डिग्री सिद्ध कर लिया तो रैखिक युग्म होने की वजह से दूसरा भी 90 डिग्री हो जाएगा और शीर्षाभिमुख मुख होने की वजह से सामने वाला भी 90 डिग्री सिद्ध हो जाएगा। तो अगर हम किसी भी एक कोण को 90 डिग्री सिद्ध कर लें तो हमारी बात बन जाएगी। अभी मैं इस बात का उल्लेख और अच्छे से आपके सामने करूंगी।
और क्या-क्या बातें हमें दी गई हैं अगर हम इस पर ध्यान दें तो दिया गया है या दी दिया गया है, तो क्या-क्या बातें हमें दी गई हैं यहाँ पे कि ए बी सी डी एक वर्ग है। वर्ग होने का क्या मतलब हुआ कि इसकी ये जो सारी आसन्न भुजाएं हैं यानी सारी ही भुजाएं जो हैं वो आपस में बराबर हैं। तो ए बी बराबर है बी सी के बराबर है सी डी के बराबर है डी ए के। सारे कोण भी समकोण हैं, तो कोण ए बराबर कोण बी बराबर कोण सी बराबर कोण डी और बराबर 90 डिग्री है। तो ये सारे कोण जो हैं वो 90 डिग्री हो गए और सारी भुजाएं भी हमारे पास बराबर हो गई। अब हमें क्या यहाँ पे सिद्ध करना है ये मैंने आपके सामने लिख दिया और आइए अब हम इस पथ पर अग्रसर हों। तो यहाँ पे लिख लेते हैं कि उत्पत्ति। तो सबसे पहले देखते हैं कि अगर हम ए सी और बी डी की ओर काम करना चाह रहे हैं तो पहला भाग ए सी बराबर बी डी के लिए हम क्या करेंगे। तो सबसे पहले आप वो दो त्रिभुज यहाँ पे पहचान करिए जिसमें आपको ए सी और बी डी मिले। तो हमें ए सी यहाँ पे मिल रहा है और बी डी यहाँ पे मिल रहा है, यानी कि दो त्रिभुज की जो बात की जा रही है वो एक ये हो जाएगा ए सी के लिए और दूसरा त्रिभुज हमारे पास आ जाएगा ये वाला। तो आइए ज़रा इसमें हम रंग भी भर लेते हैं जिससे आपको दिखाई दे। तो अगर हम इसको छाया अंकित कर लें, इन दोनों त्रिभुज की बात कर रहे हैं, ठीक है। और हमें क्या करना है कि इन दोनों त्रिभुज को सर्वांगसम सिद्ध करना होगा और तब हमारे पास ये ए सी और बी डी जो हैं वो संगत भुजाएं होने की वजह से बराबर हो जाएंगी। तो इन दोनों ही त्रिभुज में आप देख सकते हैं कि ए डी जो है वो उभयनिष्ठ है। तो सबसे पहले हमें पता चल गया कि ए डी उभयनिष्ठ है, दोनों में ही हमें यहाँ पे मिल रही है ये भुजा, ए डी उभयनिष्ठ है। साथ ही हमें ये बात पता चल गई कि ए बी और सी डी जो है वो बराबर हैं, क्योंकि एक वर्ग में तो सारी ही भुजाएं बराबर होती हैं। और साथ ही हमारे पास कोण बी ए डी बराबर कोण ए डी सी जो कि 90 डिग्री भी हो जाएगा। तो इन तीनों ही बातों से हम कह सकते हैं कि भुजा कोण भुजा कसौटी से ये जो दोनों त्रिभुज हैं ये सर्वांगसम होंगे और इस वजह से हम लिख सकते हैं कि कोण बी ए डी सर्वांगसम हो जाएगा कोण सी डी ए के, और इस वजह से संगत भुजा होने की वजह से बी डी जो है वो ए सी के बराबर होगी, क्योंकि ये क्या है, संगत भाग है कैसे त्रिभुजों का, सर्वांगसम त्रिभुजों का। तो आपने पहला भाग सिद्ध कर लिया। अब हमें इसका सम द्विभाजक सिद्ध करना है, तो पहले द्विभाजक सिद्ध करते हैं। तो द्विभाजक के लिए हम कौन-कौन से त्रिभुज लेने वाले हैं, आइए एक बार देखें। तो आपको जब इसे द्विभाजक सिद्ध करना है तो ओ ए और ओ सी को बराबर सिद्ध करना है, ओ बी और ओ डी को बराबर सिद्ध करना है। तो जिन त्रिभुज की बात की जा रही है यहाँ पे वो मैं आपको दिखाऊं तो एक तो ये वाला त्रिभुज हो गया जिसमें आपको ओ ए और ओ बी मिल जाएगी, और दूसरा ये त्रिभुज भी हो गया जिसमें आपको मिल जाएगा। तो आइए इसको यहाँ पे छायांकित कर लें कि इन दोनों त्रिभुज की बात की जा रही है। तो दूसरे भाग के लिए हम लिख लेते हैं कि कौन सा त्रिभुज है। तो दूसरे भाग के लिए हमारे पास त्रिभुज है त्रिभुज ए ओ बी एवं त्रिभुज सी ओ डी, और इन दोनों ही त्रिभुज में अगर हम देखें तो हमें सिद्ध करना है कि ओ ए ओ सी के बराबर है, ओ बी ओ डी के बराबर है। तो हम इसके वर्ग होने की वजह से कौन-कौन सी बातें मान सकते हैं कि देखिए ए बी जो है वो सी डी के बराबर है। साथ ही आपको पता है कि कोण हम अगर ये वाला देखें और ये वाला देखें तो बराबर होगा, क्योंकि ये तो किसी भी समांतर चतुर्भुज में बराबर होते हैं। तो कोण ओ ए बी बराबर हो गया कोण ओ सी डी के, और साथ ही कोण ओ बी ए बराबर हो गया कोण ओ डी सी के। तो यहाँ से हमें एक भुजा मिल गई और ये एक कोण मिला और ये एक दूसरा एक और कोण मिला, और जिस वजह से हम कह सकते हैं कि कोण भुजा कोण कसौटी से कसौटी से हमारे पास जो त्रिभुज ओ बी ए है और जो त्रिभुज ओ डी सी है ये सर्वांगसम हो जाएंगे, और इसकी वजह से जो इसकी संगत भुजाएं हैं यानी कि ओ ए और ओ सी बराबर होंगी और ओ बी और ओ डी बराबर होंगी, क्योंकि ये संगत भाग हो गए सर्वांगसम त्रिभुजों के। तो ये हमने यहाँ तक भी सिद्ध कर लिया, ये भी सिद्ध कर लिया। अब हमें सिद्ध करना है कि ये कोण जो है वो ए ओ बी नब्बे डिग्री होगा। तो आइए देखें कि इसके लिए हमें कौन से त्रिभुज लेने पड़ेंगे। तो क्योंकि हमें यहाँ पे इसको नब्बे डिग्री सिद्ध करना है तो इसकी ओर पहले देखते हैं कि करेंगे कैसे। तो मान लीजिए कि आपने अगर एक त्रिभुज ये ले लिया ए ओ बी और आपने दूसरा त्रिभुज ले लिया बी ओ सी, और अगर आपने इन दोनों ही त्रिभुजों को सिद्ध कर दिया कि ये आपस में सर्वांगसम हैं, तो इसकी वजह से क्या होगा, हमारे पास ये संगत कोण होने की वजह से बराबर हो जाएंगे। और हमें मालूम है कि अगर रैखिक युग्म बनाते हुए दो कोण बराबर होते हैं तो प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री हो जाता है। तो अगर हम तीसरे भाग की बात करें, तो यहाँ पे तीसरे भाग के लिए जहाँ पे हमें कोण ए ओ बी को नब्बे डिग्री सिद्ध करना है, यहाँ पे हमने त्रिभुज ए ओ बी एवं कौन सा त्रिभुज लिया, एवं हमने त्रिभुज ले लिया बी ओ सी, और जिसमें हमारे पास ओ बी जो है वो उभयनिष्ठ हो गई, ओ बी उभयनिष्ठ है, साथ ही अभी आपने सिद्ध किया कि ओ ए जो है वो ओ सी के बराबर है और क्योंकि वर्ग है तो ए बी और बी सी भुजा भी बराबर होगी। तो इस वजह से हमारे पास एस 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 कसौटी से ये बात सिद्ध हो गई कि त्रिभुज बी ओ ए और त्रिभुज बी ओ सी आपस में सर्वांग सम है और जिस वजह से कोण ए ओ बी और कोण बी ओ सी बराबर हो जाएँगे, क्योंकि ये संगत भाग हो गए सर्वांग सम त्रिभुज के। और मान लेते हैं कि ये दोनों ही अगर x हैं तो रैखिक युग्म होने की वजह से x प्लस एक्स का मान 180 डिग्री होगा, जिससे x का मान जो है वो 90 डिग्री आ जाएगा, जिससे कोण ए ओ बी 90 डिग्री हो गया। तो हमने यहाँ पे ये तीनों भाग जो हैं वो सिद्ध कर लिए कि विकर्ण भुजाएँ आपस में बराबर हैं, विकर्ण भुजाएँ एक दूसरे की समद्विभाजक हैं और विकर्ण भुजाएँ एक दूसरे की लंब समद्विभाजक हैं। मैं कहूँगी अगर वर्ग के संदर्भ में देखें तो ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी प्रश्न है।